Hello everyone, welcome to ExamXcel। आज हम लोग करंट अफेयर सीरीज का ये फरवरी का फर्स्ट वीक का एक से लेकर सात फरवरी तक का जितना भी इंपॉर्टेंट करंट इवेंट हुए हैं उसका सारा का सारा MCQ के फॉर्मेट में इस इस वीडियो में पूरा का पूरा कवर करूंगा। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें लिए हैं। जो भी अपकमिंग एग्जाम आने वाले हैं, अभी बिहार सीजीएल हो गया, यूपी आरओ एआरओ का तो पेपर पर अभी तो कैंसिल नहीं हुआ है, लेकिन उम्मीद है कि ये भी कैंसिल हो जाएगी, तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट होगा। बिहार दरोगा मेंस का लिए देख लीजिएगा एक बार, इसको गो थ्रू कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन ये पूछ रहा है, India is the home of around seven eighteen snow leopard. According to the first event population estimation exercise conducted by the Snow Leopard Population Assessment of in India program, the highest number of snow leopard were recorded in the which place? आप लोगों को बताना है सबसे ज़्यादा स्नो लेपर्ड कौन सा जगह पे पाई जाती है, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश या लद्दाख। इसका करेक्ट आंसर होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, option number D Ladakh में, ठीक है। टोटल इंडिया में भी टोटल स्नो लेपर्ड कितना है, सात सौ अठारह, सात सौ अठारह। उसमें लद्दाख में, लद्दाख में स्नो लेपर्ड चार सौ सैंतालीस है, फोर चार सौ सतहत्तर, फोर ट्रिपल सेवन। लद्दाख के बाद दूसरा नंबर पे जो आता है वो आ जाता है हिमाचल प्रदेश, सेकेंड नंबर पे आता है Himachal Pradesh, third number third number पे आ जाता है अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, फोर्थ पे सिक्किम, फिफ्थ पे जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। पहला लद्दाख, पहला तो लद्दाख है, सेकंड नंबर पे हिमाचल नहीं, सेकंड नंबर पे उत्तरा उत्तराखंड आता है, सेकंड नंबर पे उत्तराखंड आता है, ठीक है, यूके। सेकंड नंबर पे उत्तराखंड आता है, जहाँ पे 124 स्नो लेपर्ड पाया जाता है। स्नो लेपर्ड कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट में पाया, कौन कौन सा स्टेट में पाया जाता है मेनली? लद्दाख, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और जम्मू एंड कश्मीर। सबसे कम जम्मू एंड कश्मीर में पाया जाता है, ठीक है। तो ये पाँच छः स्टेट में स्नो लेपर्ड पाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, लद्दाख में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। ये पहला अपने टाइप का ये पहला पॉपुलेशन असेसमेंट था जिसमें ये काउंट करके बताया गया था। क्लियर हो गया आप लोग को? तो क्या होगा answer? Option number D Ladakh. Question number second पे आते हैं। देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन पूछ रहा, किस राज्य सरकार ने राज्य में यातायात व्यवस्था को सुधार सुधार और सड़क दुर्घटना को कम करने के लिए सड़क सुरक्षा बल नामक एक नई पहल शुरू की है? क्या? रोड सेफ्टी, सड़क सुरक्षा फोर्स, ठीक है, रोड सेफ्टी फोर्स। तो किसने ये किया है? यूपी, गुजरात, राजस्थान या पंजाब? तो इसका correct answer option number D Punjab ने किया है। क्या किसने किया? ऑप्शन नंबर डी पंजाब ने ये शुरू किया है सड़क सुरक्षा बल। क्लियर। क्वेश्चन नंबर थ्री पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री बोल रहा है, which company sold a record 11.2 million vehicle in 2023।
ग्यारह पॉइंट दो मिलियन वाहन बेच, बेचे हैं 2023 में और लगातार चौथे वर्ष दुनिया का सबसे अधिक बिकने वाली वाहन निर्माता कंपनी का ताज अपने नाम कर लिया है। तो वो कौन सी कंपनी है? टोयोटा, महिंद्रा, सुजुकी या मर्सिडीज बेंज? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए टोयोटा। ठीक है, option number A Toyota. Toyota एक जापान की कंपनी है। कहाँ की है? टोयोटा एक जापानीज कंपनी है। तो ये ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे मूव करते हैं। In January 2024 RBI has directed which payment bank to cease all deposit and credit transactions after 29 February 2024। ठीक है, तो 2024 में हाल ही में आरबीआई ने किस भुगतान बैंक को 29 फरवरी 2024 के बाद सभी जमा और क्रेडिट लेन देन बंद करने का निर्देश दिया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बहुत सारा चर्चा में चला पेटीएम पेमेंट बैंक। तो पेटीएम पेमेंट बैंक बंद हो रहा है, पेटीएम वॉलेट, पेटीएम जो ऐप है पेमेंट ऐप नहीं बंद हो रहा, पेटीएम पेमेंट बैंक 29 फरवरी के बाद इसका सारे का सारा ट्रांजैक्शन बंद हो जाएगा। करेक्ट हो जाएगा option number D Paytm payment bank. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। Who has been elected the new chief minister of the Jharkhand? Jharkhand के नए मुख्यमंत्री किसे चुन लिया गया है? क्योंकि झारखंड जो अभी करंट, करंट सीएम जो थे, सीएम थे वो थे हेमंत सोरेन। ठीक है, हेमंत, हेमंत सोरेन, इन्होंने इस्तीफा दे दिया और इन्हों और हेमंत सोरेन ने इस्तीफा दे करके यहाँ का भी नया नया सीएम बने हैं चंपा सोरेन। ठीक है, चंपई सोरेन, चंपई सोरेन जो कि इनका पार्टी का नाम होता था J M M M, Jharkhand Mukti Morcha. Clear हो गया, जे एम एम झारखंड मुक्ति मोर्चा इनका पूरा नाम है। और इनका गवर्नर अभी इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि इस्तीफा जो है सीएम का इस्तीफा और न्यू सीएम का भी शपथ ग्रहण वो गवर्नर करवाते हैं। तो झारखंड के गवर्नर अभी कौन है? सीपी राधाकृष्णा। कौन है? सीपी, सीपी राधा कृष्णन। ठीक है, सीपी राधाकृष्णा झारखंड के गवर्नर है। सीएम अभी चंपई सोरेन, झारखंड का कैपिटल रांची। ठीक है, झारखंड का कैपिटल कहाँ है? रांची। क्लियर हो गया सारा फैक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करूं, चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स। रिसेंटली में कुछ अपॉइंटमेंट हुए हैं जो कि इंपॉर्टेंट हो, हो सकता है, तो वो भी डाल दिया हूँ, तो देख लीजिए। चीफ सेक्रेटरी जो बने हैं पुडुचेरी का, वो शरद चौहान बने हैं। रिप्लेस किन्हें किए हैं? राजीव वर्मा को रिप्लेस करके शरद चौहान अभी चीफ सेक्रेटरी ऑफ पुडुचेरी बने हैं। और एक इंपॉर्टेंट इसमें यह है कि इंडियन आर्मी का फर्स्ट वोमेन सूबेदार वो किन्हें बनाया गया है? प्रीति रजत को बनाया गया है, प्रीति रजक को बनाया गया। ठीक है, इंडियन आर्मी का फर्स्ट वोमेन सूबेदार प्रीति रजक। क्लियर हो गया। Chairman of the telecom regulatory authority of India TRAI का जो चेयरमैन है वो अभी बने अनिल कुमार लोहाती।
अनिल कुमार लोहाती जो कि पीडी बघेल को, पीडी बघेल को रिप्लेस करके अनिल कुमार लोहाती ने ये पद ग्रहण किया, ठीक है। CMD for Clear project leaders Middle East Sandy Prasad. इतना कोई इंपॉर्टेंट ये नहीं है, मेनली इंपॉर्टेंट इसमें यही आ जाता है कि ये पहली बार फर्स्ट इंडियन वोमेन है जो सूबेदार बनी है, वो प्रीति रजक है, ये एग्जाम में आ सकता है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करें, चलिए ठीक है। इसमें बता, बोलना है who has been appointed as the chairman of the Asian cricket council, ACC का नया चेयरमैन या अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसे फिर से री इलेक्टेड किया गया है जय शाह को, ठीक है। पहले भी ये यही थे, अभी फिर से इन्हें री इलेक्ट करके जय शाह को बना दिया गया एसीसी का अध्यक्ष। क्लियर हो गया। जय शाह हमारे माननीय होम मिनिस्टर अमित शाह के बेटे हैं। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करो, क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, what is the mascot of the Khelo India winter game 2024। सबसे पहले तो जान लीजिए कि खेलो इंडिया विंटर गेम जो है एक एनुअल इवेंट है, एनुअल इवेंट है, हर साल ये होता है, हर साल होता है। इस बार इसका, इस बार ये 21 फरवरी से लेकर 25 फरवरी तक कंटिन्यू चलेगा। 21 फरवरी से लेकर के 25 फरवरी तक ये इवेंट चलने वाला है। और ये इवेंट हो कहाँ रहा है? ये इवेंट हो रहा है जम्मू कश्मीर में, गुलमर्ग में, ठीक है, गुलमर्ग जम्मू एंड कश्मीर में ये इवेंट होगा। इसका मैस्कट आप लोग से पूछा है कि मैस्कट क्या होगा, शीतकालीन क्षेत्र का शुभांकर, तो इसका होगा साने सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी साने सी। इसे शॉर्ट में शान के नाम से भी जाना जाता है, शॉर्ट में शान के नाम से भी जाता, जाना जाता है साने सी। ये एक स्नो लेपर्ड का, ये देखिए यही है हमारा खेलो इंडिया 2024 का मैस्कट। स्नो लेपर्ड का ये इमेज दिख रहा होगा आप लोग को, तो ये करेक्ट है, ठीक है, क्लियर। ऑप्शन नंबर डी साने सी, या कहीं कहीं शान भी होगा तो आप लोग टिक कर दीजिएगा। क्लियर। नेक्स्ट वन मूव करें, चलो क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, who is the book title, who, who is the author of the book title एक समंदर मेरे अंदर। एक समंदर मेरे अंदर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ये एक इसरो के, ये है correct answer option number D Sanjeev Joshi, ठीक है, क्या हो जाएगा option number D Sanjeev Joshi. ये एक फॉर अभी करंटली डीआरडीओ में, डीआरडीओ में कार्यरत है, डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में कार्यरत है। तो इनको, इनको इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इसका जो अनावरण किया गया है, इसका जो अनावरण समारोह में था, जो हमारे इंडिया के सिक्योरिटी एडवाइजर जो है अजीत डोभाल जी, इन्होंने ही इसमें पार्ट लिया था, अजीत डोभाल, ठीक है।
तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है Sanjeev Joshi, correct answer option number D. Question number 10 पे मूव करते हैं। भारतीय तटरक्षक दिवस हर साल 1 फरवरी को मनाया जाता है। आप लोग को बताना है भारतीय तटरक्षक दिवस की स्थापना किस वर्ष की गई थी। इंडियन कोस्ट गार्ड का जो इंडियन कोस्ट गार्ड इस्टेब्लिश कब किया गया था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1977 में। इंडियन कोस्ट गार्ड कब किया गया था, 1977 में। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करूं, question number 11, which ministry has allocated the highest budget interim budget 2024। Interim budget पेश कौन करते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर, जो कि अभी है हमारे निर्मला सीतारमन। ठीक है, निर्मला सीतारमन फाइनेंस मिनिस्टर। इन्होंने इंटरिम बजट में आप लोगों को बताना सबसे ज़्यादा एलोकेशन कौन सा डिपार्टमेंट को दिया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर होता है option number A ministry of defence. किसे दिया गया, रक्षा मंत्रालय को दिया गया है ये सबसे ज़्यादा एलोकेशन। क्लियरली नेक्स्ट में आप देखेंगे इसमें कितना दिया गया उसका पूरा डिटेल में भी बताऊंगा। तो क्वेश्चन नंबर 12 पे मूव करते हैं। How many sites recently added in the Ramsar sites from India. अभी रिसेंटली में टोटल कितना रामसर साइट को इंक्लूड किया गया है, तो रिसेंटली में अभी 5 रामसर साइट को इंक्लूड किया गया है, वो टोटल बन करके अभी टोटल 80 हो गया। इंडिया में टोटल रामसर साइट्स कितना हो गया, 80 हो गया। सबसे ज़्यादा रामसर साइट की अगर बात करें तो वो हो जाता है तमिलनाडु में 16 रामसर साइट है, और उसके बाद उत्तर प्रदेश में 10 रामसर साइट है। ठीक है, Ramsar convention for wetland conservation के लिए ये किया जाता है। तब रिसेंटली कितना किया गया, 5 को ऐड किया गया। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 को देखिए, who has been launch the ministry of education A I C T E investor new network in New Delhi. New Delhi में शिक्षा मंत्रालय A I C T E investor network किसने लॉन्च किया है, तो इन्होंने लॉन्च किया है option number D Dharmendra Pradhan ji ने ये लॉन्च किया गया धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, North India first human DNA bank has been established in the which university. उत्तर भारत में पहला मानव डीएनए बैंक किस विश्वविद्यालय में स्थापित किया गया है, तो ये किया गया है उत्तर भारत में उत्तर प्रदेश का बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में किया गया है। क्लियरली बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में। Clear, option number D. Question number 15 में मूव करते हैं। As per union budget 2024 government has allocated how much percentage GDP capital of expenditure boost. ठीक है, GDP for capital expenditure boost करने के लिए कितना परसेंट का मतलब घरेलू, घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत आवंटित किया गया है, तो ये किया गया ऑप्शन नंबर सी 3.4% के लिए। ठीक है, कितना, 3.4%। Next question, finance minister Nirmala Sitharaman has received estimated the fiscal deficit for year 2024 stand at what percentage. वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने वर्ष 2024 के लिए राजकोषीय घाटे का संशोधित अनुमान कितना प्रतिशत पर रखा गया है, तो ये रखा गया है 5.8%, ठीक है, clear. Option number D 5.8%, clear हो गया। चलो क्वेश्चन नंबर 17, Ibrahim Iskandar has become as a new sultan of which country. Ibrahim इस इस्कंदर किस देश का सुल्तान बने हैं? तो ये बने हैं नए नए सुल्तान अभी मलेशिया के। कहाँ के बने हैं? मलेशिया के। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2024 में किसने यूपीएससी का सदस्य के रूप में शपथ ली है? Take oath as a member of UPSC. तो ये इनका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B Sanjay Verma. क्या होगा? Option number B Sanjay Verma ने न्यू मेंबर के रूप में शपथ ली है यूपीएससी के। Clear. Question number 19, what is the Sarvatra which seen in recently news. जो सर्वत्र एक सर्वत्र क्या है जो हाल ही में समाचारों में देखा गया है? सर्वत्र एक multi spam mobile bringing system है। क्या है? सर्वत्र एक multi spam mobile bringing system है। क्लियर हो गया। Option number D correct answer होगा इसका। क्वेश्चन नंबर 20 पे मूव करते हैं। 69 फिल्म फेयर अवार्ड के बारे में आप लोग को 5 फैक्ट यहाँ पे दिया गया है, आप लोग को बताना इसमें से कितने फैक्ट गलत है। पहला तो बोला गया sixty ninth edition of the Filmfare award 2024 took places in Goa, ये गलत है, गोवा में नहीं, ये गुजरात के गांधीनगर में हुआ। ठीक है, कहाँ हुआ? गांधीनगर, गांधीनगर गुजरात। तो पहला स्टेटमेंट तो गलत है। दूसरा बेस्ट फिल्म के लिए ट्वेल्थ फेल, ये सही, सही जवाब है। ट्वेल्थ फेल को बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया है। और इसी का जो ट्वेल्थ फेल का बेस्ट डायरेक्टर का भी अवार्ड विधु विनोद चोपड़ा को दिया गया है ट्वेल्थ फेल के लिए बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड। दूसरा, तीसरा स्टेटमेंट भी सही है। चौथा स्टेटमेंट बोला है best actor for the supporting role of male Ranbir Kapoor Animal के लिए। ये मेल के लिए सपोर्टिंग रोल के लिए नहीं, ये मेन रोल के लिए इन्हें दिया गया best actor for leading role. ठीक है, leading role not a supporting role. Supporting role के लिए दिया गया है विक्की कौशल को। किसको दिया गया? विक्की, विक्की कौशल डंकी के लिए दिया गया। ठीक है, विक्की कौशल डंकी के लिए दिया गया सपोर्टिंग रोल के लिए, और ये मेन रोल के लिए रणबीर कपूर को दिया गया एनिमल के लिए। तो दूसरा स्टेटमेंट, मतलब चौथा स्टेटमेंट भी गलत है, अब ये सही हो गया। और पांचवा statement best, best debut director, debut director Tanuj Dudeja को दिया गया धक धक के लिए, तो ये करेक्ट आंसर होता है। ऑप्शन नंबर 2 गलत इसमें था, 3 सही, तो only 2 option number A इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ओनली 2। अब इसमें जितना भी बताया हूँ सारा का सारा करेक्ट कर दिया हूँ। ये गोवा में नहीं गुजरात में हुआ है, गांधीनगर में। और इसका मेन रोल सपोर्टिंग रोल के लिए विक्की कौशल को दिया गया है, मेन रोल के लिए रणबीर कपूर को दिया गया है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करूँ, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 21, World Wetland Day is observe every year on second February. What is the theme of World Wetland Day? World Wetland Day अभी अभी ऊपर का क्वेश्चन बताया, टोटल अभी वेटलैंड इंडिया में कितना हो गया, 80 हो गया है। अभी अभी 5 को रिसेंटली ऐड किया गया है। तो इसका थीम क्या था? तो इसका थीम था wetland and human wellbeing. Correct answer option number D, wetland and human wellbeing. Clear. Next question move करें, आप लोगों को बताना where will exercise Vayu Shakti 2024 will be organise in Indian Air Force. Indian Air Force ने वायु शक्ति 2024 को ऑर्गेनाइज कहाँ किया है? तो ये किया गया है जैसलमेर में, राजस्थान जैसलमेर में। क्लियर। आप लोगों को कमेंट करके ही बताना कि राजस्थान का भी गवर्नर कौन है। ठीक है, राजस्थान का तो न्यू सीएम अभी बने हैं भजन लाल शर्मा, भजन लाल शर्मा सीएम बने हैं। आप लोगों को गवर्नर कमेंट करके बताना है कि यहाँ का गवर्नर कौन है। क्लियरली। तो कहाँ किया गया है? जैसलमेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, Who is the chair, chairman of the Uttarakhand Uniform Civil Code Committee? Uttarakhand Uniform Civil Code Committee का चेयरमैन कौन थे? तो ये हो जाएंगे option number A Ranjan Prakash Desai. ठीक है, पहला स्टेट, पहला जो इंडिया में फर्स्ट स्टेट जो हो जाता है जहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया गया था, लागू किया था वो है गोवा। ठीक है, गोवा। सेकेंड स्टेट, सेकेंड स्टेट आता है उत्तराखंड में, अभी रिसेंटली 2023 में ये लागू किया गया है, तो ये 2024 में लागू किया गया है। रंजन प्रकाश देसाई इनके चेयरमैन थे। क्लियर हो गया। ये रिसेंटली न्यूज़ में बहुत रहे हैं, तो इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्योंकि आपके एग्जाम बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। और अगर आप लोग को कंटेंट पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और कमेंट में बताएं कि अगर कोई दूसरा सब्जेक्ट का भी पढ़ना है तो आप लोग को कमेंट करके बताइएगा कि उसका मैं आप लोग को प्रोवाइड करवा दूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट में। ठीक है, क्लियरली क्वेश्चन नंबर 24 पे मूव करते हैं। 24 में बोल रहा है Indian Navy has declare 2024 as, भारतीय नौसेना ने 2024 को घोषित किया है, कौन सा ईयर के रूप में घोषित किया है? तो ईयर ऑफ नेवल सिविलियंस। ठीक है, ईयर ऑफ नेवल सिविलियन के रूप में इंडियन नेवी इसे ईयर 2024 को घोषित किया गया। क्लियर हो गया, option number D. Question number 25 पे मूव करते हैं। 25 में which state government will launch the annual mass drug administration campaign to eradicate filariasis disease from the February 5 to 15। कौन सा राज्य सरकार 5 से 15 जनवरी तक फाइलेरिया रोगों के ख़त्म करने के लिए वार्षिक मास ड्रग मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान शुरू किया है? तो ये शुरू करने वाला है option number A Uttar Pradesh. किसने शुरू किया है? Option number A Uttar Pradesh ने शुरू किया है। यहाँ का गवर्नर अभी उत्तर प्रदेश का गवर्नर जो है, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल। और सीएम तो आप लोग को सबको पता है, इतना इंपॉर्टेंट चेहरा बन चुके हैं आदित्य योगीनाथ, ठीक है, आदित्य योगीनाथ यहाँ के सीएम है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में तो question number 26, centre has announced to ambitious programme to upgrade how many standard rail coach to Vande Bharat standard in budget 2024। केंद्र सरकार ने बजट 2024 में कितने मानक रेल डिब्बों को वंदे भारत मानक के अपग्रेड करने के लिए एक महत्वाकांक्षी कार्यक्रम की घोषणा की है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चालीस हज़ार, ठीक है, चालीस हज़ार रेल बोगी को वंदे भारत में, वंदे भारत का कोच में, वंदे भारत का स्टैंडर्ड कोच में डाइवर्ट किया जाएगा। तो कितना? चालीस हज़ार रेल कोच को। क्लियरली नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करें, क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, डिफेंस बजट जो कि सबसे ज़्यादा बजट एलोकेट किया गया था, ऊपर में भी अभी बताए थे। तो डिफेंस बजट में आप लोगों को बताना कितना परसेंट जो डिफेंस बजट है six point six point two one lakh crore दिया गया है फाइनेंशियल ईयर 2024-25 में। आप लोग को ये बताना ये केम आउट आए तो टोटल यूनियन बजट कितना परसेंट यूनियन बजट का टोटल डिफेंस बजट में दिया गया है। तो एक करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C twelve thirteen point zero four percent. कितना दिया गया है? Thirteen point zero four percent of total budget, जो कि बनता है six point two one lakh crore. Clear हो गया, ये डिफेंस बजट दिया गया है, रक्षा, रक्षा बजट, ठीक है। क्लियरली क्वेश्चन नंबर 28 पे मूव करते हैं। From which age group did Union Finance Minister Nirmala Sitharaman has propose to encourage vaccinations as per the preventive measure against cervical cancer? केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस आयु वर्ग के लिए सर्विक-, सर्वाइकल कैंसर के, के खिलाफ निवारण उपाय के रूप में टीकाकरण का प्रोत्साहित करने का प्रस्ताव किया गया है? एज ग्रुप सबसे पहले तो ये जानिए कि सर्विकल कैंसर जो इंडिया में, जो इंडिया में second most, second most cancer है, जो सेकेंड मोस्ट कैंसर है जिसकी वजह से इंडिया में बहुत सारा डेथ हो रहा है, ठीक है। सर्विकल कैंसर, सर्विकल कैंसर एक वोमेन में, वोमेन में होने वाला एक डिजीज है जो कि किसके कारण से होता है? ये होता है ह्यूमन, जो इसका कॉज है, कारण क्या है, ये, ये देख लीजिए, ह्यूमन, पैप्लियो, पैपिलोमा वायरस, ठीक है, ह्यूमन पैपी, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस के कारण होता है, ठीक है। किसके कारण से होता है? Human papilloma virus H P V के कारण से ये सर्विकल कैंसर होता है। क्लियरली ये इसको सर्विकल कैंसर को हिंदी में गर्भाशय ग्रीव भी बोला जाता है, ठीक है। क्या? गर्भाशय, गर्भाशय ग्रीवा, ठीक है, गर्भाशय ग्रीवा इसे बोला जाता है हिंदी में। तो ये किस एज ग्रुप के लिए किया गया है? तो इसका correct answer option number C, 9 से लेकर 14 साल के लिए। 9 से लेकर 14 साल के बच्चियों को, ब-, गर्ल्स को ये टीकाकरण करने के लिए प्रिवेंटिव मेजर, प्रिवेंटिव मेजर है जो कि लगाया जाएगा टीका। क्लियर हो गया? किसके कारण से होता है? इसका कारण ह्यूमन पैप्लियो, पैप्लिमो, पैप्लिमो वायरस एच पी वी के कारण से होता है। ये एक वायरस डिजीज है, वायरस के कारण से होने वाला एक डिजीज है, ठीक है। क्लियरली नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करें, क्वेश्चन नंबर 29 को देखिए। Tamil superstar Vijay has recently launch its political party, what is the name of the party? Tamil superstar जो विजय है, थालापति विजय, किसने? थालापति के नाम से भी जाना जाता है, थालापति, थालापति विजय। इन्होंने एक नया नया पार्टी अनाउंस किया है, पॉलिटिकल पार्टी, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है option number D, Tamilaga Vettri Kazhagam. देखिए ये यही है, त-, तम-, तमिलगागा वेट्री कंगंजम। थालापति विजय ने ये पॉलिटिकल पार्टी लॉन्च किया है। क्लियर हो गया, option number D. Next question होगा तो क्वेश्चन नंबर 30 देखिए। Consider the following statement about the Surajkund international craft Mela 2024। Surajkund international craft Mela 2024 के बारे में चार फैक्ट दिए गए हैं, आप लोगों को बताना है इसमें से कौन सा फैक्ट इनकरेक्ट है, कितना इनकरेक्ट है, ठीक है। तो पहला फैक्ट देखिए कि PM Narendra Modi inaugurated the Surajkund international craft Mela 2024 in Surajkund in Faridabad. नहीं, ये ऑप्शन गलत है क्योंकि पीएम मोदी नहीं, यहाँ पे president of India, president of India, ठीक है, अभी कौन है? द्रौपदी मुर्मू, द्रौपदी मुर्मू ने इनका इनॉग्रेशन किया। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट यह था this is the thirty seventh edition of Surajkund international craft Mela, ये सही है, दूसरा स्टेटमेंट सही है। तीसरा statement Tanzania is the partner country of its Mela, ये भी सही है। तंजानिया इसका, तंजानिया जो था पार्टनर कंट्री था इस मेला का, ठीक है। और Uttar Pradesh is the theme state, ये गलत है क्योंकि थीम स्टेट यहाँ पे गुजरात था, ठीक है। क्या था?
theme state Gujarat theme state था। तो दो स्टेटमेंट गलत है, तो only two option number A पे क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे देख लीजिए कहाँ क्या किसने इनॉग्रेट किया, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने किया है। थर्टी सेवेंथ एडिशन था, तंजानिया पार्टनर कंट्री था और ये थीम स्टेट गुजरात था, ना कि उत्तर प्रदेश। क्लियर हो गया सारा फैक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करूं, चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे देखते हैं। Who among the following will be honour will be Bharat Ratna the highest civilian award in India. तो ये अभी अभी ये लाल कृष्ण आडवाणी को भी ये अनाउंस किया गया, option number D Lal Krishna Advani. Clear हो गया। Question number thirty two, who has been selected as the torch bearer for 2024 Paris Olympic game. अभी 2024 में जो ओलंपिक होने वाला कहाँ है, वो पेरिस में होने वाला है। तो पेरिस ओलंपिक गेम के लिए टॉर्च बेयरर के रूप में इंडिया से किसे नियुक्त किया गया है, मतलब किसे चुना गया है, तो ये चुना गया अभिनव बिंद्रा को, ऑप्शन नंबर बी। पहला इंडियन जो था इंडिविजुअली, अब इंडिविजुअल गेम में, इंडिविजुअल गेम में ओलंपिक में पहला मेडल जीतने वाला अभिनव बिंद्रा ही थे। ठीक है, क्लियर हो गया। तो अभिनव बिंद्रा को चूज किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। Question number thirty three, US State Department has approved the how many Q nine B Sky Guardian drone to India for a near four billion. अमेरिकी विदेशी विभाग भारत को लगभग चार बिलियन डॉलर में कितने Q nine B Sky Guardian drone की मंजूरी दी है? तो ये दिया गया है ऑप्शन नंबर सी इकतीस को। टोटल थर्टी वन ड्रोन दिया जाएगा चार बिलियन डॉलर में। ठीक है, क्लियरली। नेक्स्ट क्वेश्चन तो question number thirty four, who won the best global music album award at the Grammy award 2024? Best global music album का अवार्ड किसे दिया गया है? तो इसे दिया गया द मोमेंट को, option number A the moment को दिया गया। Next question, NPCI international payment has a partner with the which company to enable UPI payment from the Eiffel Tower in France. NPI NPI payment ने फ्रांस में एफिल टावर में यूपीआई भुगतान को सक्षम करने के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो ये किया है ऑप्शन नंबर डी लायरा के साथ। लायरा आप लोग टीवी पे ऐड भी देखते होंगे लायरा का, उसी के साथ मिल करके ये किया है। ठीक है, और आप लोग कमेंट कमेंट भी कीजिए, आप लोग करते करते नहीं है जल्दी कमेंट वमेंट, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि रेगुलर वीडियो मैं इसमें डालते रहूँ। क्लियरली नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर करते हैं question number thirty six, fifty nine year old cosmonauts Oleg Kononenko Oleg Kononenko has broken the world record for the most cumulative time spend in space. He is the from which country? आप लोगों को बताना है, उनसठ वर्षीय अंतरिक्षी अंतरिक्ष यात्री ओलेग कोनोनेंको ने अंतरिक्ष में सबसे अधिक समय बिताने का विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया, वह किस देश से संबंधित है? तो वह है ऑप्शन नंबर बी रसिया से। कहाँ से है? रसिया से। क्लियरली ये फरवरी का 1st week का है और आज ये वीडियो डाल रहा हूँ और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में लगभग एट पी एम में, एट ए एम में इसका दूसरा पार्ट सात आठ से लेकर के सोलह फरवरी तक का अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो फरवरी का इससे पहले की, इसके प्रीवियस में देखोगे तो जन नवंबर से लेकर के कंटिन्यू हर मंथ का दो या तीन वीडियो मैं अपलोड करते आ रहा हूँ करंट अफेयर का, वो भी सारे इंपॉर्टेंट है। अगर कोई भी एग्जाम है तो थोड़ा सा एक बार गो थ्रू भी हो जाइएगा तो आप लोगों को दिमाग में अच्छा सा फिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये फर्स्ट पार्ट है, ये फर्स्ट पार्ट है, सेकेंड पार्ट मैं नेक्स्ट डे अपलोड कर दूंगा, क्लियरली। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखिए क्या बोल रहा है, which state government has launch the welfare scheme Mahatri Vandan Yojana. क्या? महतारी वंदन योजना। महतारी वंदन योजना ने provide financial assistant for the marriage women के लिए किया गया। किसके लिए? मैरिज वोमेन के लिए। किस, किसने शुरू किया है? तो ये शुरू किया है ऑप्शन नंबर डी छत्तीसगढ़ ने। कहाँ? छत्तीसगढ़ ने ये शुरू किया है। अभी छत्तीसगढ़ का नया नया सीएम बने, पहले भूपेंद्र बघेल थे, अभी आप लोगों को कमेंट करके बताना नया सीएम कौन है छत्तीसगढ़ के, ठीक है, clearly. Question number thirty eight, justice Ritu Bahri has sworn as the first women chief justice of which high court. न्यायमूर्ति रितु बाहरी ने किस उच्च न्यायालय में पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? ये फर्स्ट है तो इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ये ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड का हो जाएगा। कहाँ का हो जाएगा? Uttarakhand. Clearly. Question number thirty nine देखिए, in February twenty twenty four which country has approve the visa free policy for Indian citizen for a maximum stay for fifteen days. February दो हज़ार चौबीस में किस देश ने भारतीय नागरिकों के लिए अधिकतम पंद्रह दिनों, दिनों के प्रवास के लिए वीजा मुक्त नियुक्त, वीजा मुक्त नीति को मंजूरी दी है? तो ये दिया है ईरान ने। <clears throat> किसने दिया? ईरान ने। इससे पहले श्रीलंका ने दिया था, ठीक है, इससे पहले श्रीलंका ने दिया था, अभी ईरान भी दे दिया, ठीक है, क्लियरली। क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे मूव करते हैं हम। बिहार राज्य आपदा प्रबंधन पदाधिकरण और आईआईटी पटना ने किसानों के लिए N I T I S H नामक एक, एक लटकन का आकार का उपकरण, लालटेन का आकार का उपकरण विकसित करने के लिए सहयोग किया है। आप लोगों को बताना है नीतीश, इसमें जो N I T I S H जो नीतीश कुमार जो अभी सीएम बने हैं, में आई का क्या मतलब है? इसका आई का मतलब होता है इनोवेशन, ठीक है। बिहार गवर्नमेंट लॉन्च किया है जो नीतीश फॉर फार्मर, इसमें आई का मतलब होता है innovation. Clearly. Next question number question number forty one, who has been honoured with the outstanding business women of the year twenty twenty three award by the defence minister Rajnath Singh. Rajnath Singh द्वारा outstanding business women of the year दो हज़ार तेईस का पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है बीनू मोदी, बीना मोदी को, ठीक है, clearly. Option number D Beena Modi को सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पे मूव करते हैं।
हाल ही में sports journalist federation of India और दिल्ली स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट फेडरेशन ने लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार किसे मिला है, किसे दिया गया ये लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार? तो ये दिया गया option number B PT Usha को। पीटी उषा अभी राज्यसभा मेंबर भी है, ठीक है, राज्यसभा मेंबर भी है पीटी उषा। क्लियरली हो गया ऑप्शन नंबर बी। ये था आज हम लोग का फर्स्ट पार्ट का ये एंड हो गया, ठीक है। आप लोग को अगर सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करते चले और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। सेकेंड पार्ट मैं कल अपलोड कर दूंगा, क्लियरली। चलो ठीक है, थैंक यू।